स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Hindustani taste में। आज हम बनाएंगे sambhar बहुत ही आसान तरीके से। इडली का recipe मैंने पहले ही पोस्ट कर दिया है। आज इस वीडियो में हम बनाएंगे sambhar कैसे बनता है। सबसे पहले हमें दाल बना लेना है, जैसे हम दाल बनाते हैं वैसे नॉर्मल। आधा ग्लास छोटे वाले ग्लास से हम अरहर का दाल लेंगे और थोड़ा सा एक चम्मच चने का दाल लेके फिर उसका डबल पानी डाल के उसमें नमक, हल्दी, हींग डाल के जैसे हम दाल बनाते हैं वैसे दाल बना लेंगे। अब हम सब्जी में लेंगे दो आलू, दो प्याज, एक गाजर, एक लौकी, आधा लौकी मैंने यहाँ पे लिया था, एक टमाटर और सात आठ कली लहसुन की और एक इंच अदरक। अब हम प्याज, लौकी, आलू, गाजर, इन सबको आपको और कोई सब्जी चाहिए तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, शिमला मिर्च भी आप ऐड कर सकते हैं। सबको हम पतला पतला काट लेंगे। लौकी थोड़ा बड़ा बड़ा रखेंगे रखेंगे और फिर टमाटर को भी यहाँ पे हम बारीक काट काट लेंगे और लहसुन अदरक का पेस्ट बना के रख लेंगे। सारी सब्जियाँ कट गई हैं। अब हम कढ़ाई गरम करेंगे। कढ़ाई में हम डालेंगे दो चम्मच तेल और एक चुटकी हींग, उसी में हम साथ ही में राई डाल देंगे। राई या पीला सरसों कुछ भी डाल सकते हैं। फिर करी का पत्ता डाल के, करी पत्ता डालने के बाद से लाल और हरे मिर्च तड़का दे देना है। तड़का देने के बाद से हम इसमें मेथी भी डाल देंगे। मेथी डालने के बाद से इसको जला देना है अच्छे से। जलाने के बाद से हम इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज को अब एकदम अच्छे से मतलब ट्रांसलूसेंट बस करना है इसको, हल्का सा बस हल्का सा दो तीन बार चला के फिर से सारा सब्जी हम साथ ही में डाल देंगे। सारा सब्जी डालने के बाद से इसको अच्छे से मिला लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी और एवरेस्ट का मैं ले रही हूँ यहाँ पे sambar मसाला। इसको आप तीन चम्मच डालेंगे क्योंकि हम बाहर से और कोई भी मसाला नहीं डाल रहे हैं, तो sambar मसाला आप तीन चार चम्मच डाल देंगे। तीन चार चम्मच मसाला डालने के बाद से इसको अच्छे से चलाएंगे, फिर ढक के पाँच मिनट के लिए रख देंगे। पाँच मिनट के बाद से आप इसको ढक्कन हटा के हल्का सा चला लीजिएगा। बस आपको इसको हल्का सा गलाना है आलू को। फिर देखिए मैंने यहाँ पे दाल हो चुका है। अब हमारा सब sambhar भी, सब्जी सारी भी हल्की सी बस गल गई है। अब हम सब सब्जी को दाल में डाल देंगे। साथ ही में मैंने इमली का पानी भी लिया है यहाँ पे। इमली का पल्प का पानी लेके फिर से उसको भी डाल देंगे और फिर अब कुकर में डालने के बाद से एक सीटी लगा देंगे। एक दो सीटी लगाने के बाद से ढक्कन खोल दीजिएगा और फिर देखिए हमारा sambhar बन के तैयार है। अब आप इसको इडली sambhar के साथ अच्छे से खा सकते हैं। मैं बाकी का recipe कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन में पिन कर दूंगी, तो आप वो चेक ज़रूर कीजिएगा और खा के मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आपको ये कैसा लगा recipe बताइएगा ज़रूर। Bye, thank you for watching.